अगर आपको कोई इमेज, फॉर एग्जांपल आपकी खुद की पासपोर्ट साइज फ़ोटो को पीडीएफ में कन्वर्ट करना है तो आप photopea पे इजीली कर सकते हो। photopea एक वेब बेस्ड एप्लीकेशन है जो कि सिंपल वर्ड्स में फोटोशॉप का क्लोन जैसा है। इसको आप कोई भी डिवाइस से एक्सेस कर सकते हो एंड ये बिल्कुल फ्री है। इनफैक्ट एक बार आपने photopea खोल दिया, फिर आप इंटरनेट को डिस्कनेक्ट कर सकते हो, सो आपको ये डर नहीं रहेगा कि आपके इमेजेस ऑनलाइन स्टोर हो रहे हैं। photopea खोलने के बाद मेन्यू बार में जाके फाइल जो ऑप्शन है उस पर क्लिक कीजिए। जो भी इमेज का फॉर्मेट चेंज करना है वो सेलेक्ट कीजिए वाया ओपन, या फिर आप पीसी के थ्रू डायरेक्टली इमेज को ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हो। यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखता होगा एक्सपोर्ट एज, उस पर क्लिक कीजिए। सो जो फेमस फॉर्मेट है वो आपको पहले दिखाएगा। मोर पे क्लिक करोगे तो वो आपको और भी डिफरेंट फॉर्मेट दिखाएगा। जो भी फॉर्मेट में आपको कन्वर्ट करना है उस पर क्लिक कीजिए। मैं पीडीएफ पे क्लिक कर रहा हूँ। एक डायलॉग बॉक्स खुलेगा सेव फॉर वेब करके। यहाँ पे आपको जो नेम रखना है वो आप रख सकते हो। लेट से आपने आपका माइंड चेंज कर दिया तो आप फॉर्मेट भी चेंज कर सकते हो। यहाँ पे इमेज को रिसाइज भी कर सकते हो। सिर्फ विड्थ चेंज किया तो हाइट ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएगी। अगर आपको सिर्फ एक डायमेंशन चेंज करना है जैसे कि विड्थ, तो एंड हाइट को सेम रखनी है, तो ये जो चेन का आइकन है उस पर क्लिक कीजिए एंड उसे अनसेलेक्ट कीजिए एंड फिर जाके विड्थ चेंज कीजिए। अगर आप ये पीडीएफ कहीं पे जाके अपलोड करने वाले हो तो वहाँ पे एंड वहाँ पे अपलोडिंग साइज़ का लिमिट है, तो आप थोड़ा क्वालिटी डिक्रीज़ कर सकते हो ये अचीव करने के लिए। बढ़िया रिजल्ट्स के लिए बेटर होगा कि आप रैस्टराइज ऑल पे क्लिक कीजिए। ये तभी यूजफुल होगा जब आप ये पीडीएफ को प्रिंट करने वाले हो। इतना याद रखना, अगर आपने रैस्टराइज ऑल पे सेलेक्ट किया तो आप पीडीएफ को एडिट नहीं कर पाओगे कोई भी पीडीएफ एडिटर के साथ। अगर आपको पीडीएफ को एडिट करना है ना, आपको छोटा फाइल चाहिए तो रैस्टराइज ऑल को सेलेक्ट मत करना एंड हो सके तो वेक्टराइज टेक्स्ट को क्लिक करना। ये केस में क्या होगा कि पीडीएफ फाइल जो होगा वो छोटा होगा। कोई कोई इफेक्ट है जैसे कि कोई फिल्टर हो गया, कोई शेडो हो गए, कोई शेडो इफेक्ट हो गया, ये सब नहीं दिखेगा जब आप वेक्टराइज टेक्स्ट को ऑन रखोगे। तो अगर ऐसे इफेक्ट नहीं है तो ही वेक्टराइज टेक्स्ट को ऑन रखना। बट समझो कि आप ना ही आपको एडिट करना है ना आपके पीडीएफ में कोई इफेक्ट भी नहीं है एंड आपको छोटा सा छोटा पीडीएफ फाइल चाहिए, ये केस में दोनों ही rasterize all and vectorize text पे क्लिक मत करना। फाइनली सेव पे क्लिक कीजिए एंड आप देख सकते हो कि एंड में पीडीएफ बता रहा है। सो आप सिर्फ jpg नहीं बल्कि कोई भी इमेज फॉर्मेट को दूसरे फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकते हो सेम मेथड से। कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए।